Quickias, compose your dream.
Hello दोस्तों, quick IAS YouTube channel पे आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग general science biology के अंतर्गत protein से जुड़े हुए चीज़ों को देखेंगे कि protein से जुड़े हुए क्वेश्चन कितने पूछे जा सकते हैं और protein क्या होता है, protein कहाँ-कहाँ पाया जाता है, डिटेल में इसको देखेंगे। इसके अलावा 100 क्वेश्चन हम और देखेंगे science के, उसका हम क्विक रिवीजन करेंगे। तो 100 क्वेश्चन के साथ साथ हम protein के बारे में बताएंगे और इसी तरह के biology के जो मेन मेन टॉपिक है उनको कराएंगे। फिर science के अलग अलग सारे टॉपिक, चाहे फिजिक्स हो चाहे केमिस्ट्री हो, सबके आपको वीडियो आपको लगातार मिलता रहेगा। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे इस तरह क्लास आपको लगातार मिलती रहे। हम लोग शुरू करते हैं सीधे लेसन की ओर। आज की वीडियो में हम लोग protein की बात करेंगे कि protein से जुड़े हुए क्वेश्चन कितने पूछे जा सकते हैं, कहाँ कहाँ कौन कौन से protein पाए जाते हैं। सबसे पहले बात करें अगर protein का नामकरण किसने किया था, तो जे जे मोल्डर ने किया था। खोजकर्ता, protein की खोजकर्ता कौन थे? जे बर्जेलियस थे। ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, बर्जेलियस जो है ही protein की खोज की थी। तो दो क्वेश्चन आपको यहीं से मिल जाएगा। protein के घटक क्या होते हैं, संगठन क्या होते हैं, protein में कौन कौन सी चीजें पाई जाती हैं। तो कार्बन 50 से 54% पाया जाता है किसमें? protein में। ऑक्सीजन 21 से 24%, नाइट्रोजन 13 से 16%, हाइड्रोजन 7% और सल्फर जीरो पॉइंट जो है टू या सेवन परसेंट के बीच पाया जाता है। क्या थी, क्या चीज? सल्फर। तो protein के जो संगठन होते हैं, इसे पूछा जा सकता है कि protein में क्या-क्या चीजें पाई जाती हैं, तो कार्बन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन और सल्फर पाया जाता है। यहाँ से आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, इसको बहुत अच्छे से आपको याद रखना है। protein के जो स्रोत होते हैं, protein के स्रोत क्या-क्या होते हैं, तो दूध, सभी प्रकार की दालें, जो दालें होती हैं, जो शाकाहारी, हमारे देश में जो शाकाहारी लोग ज़्यादा पाए जाते हैं, तो शाकाहारियों के लिए protein का सबसे बड़ा स्रोत क्या होता है? दाल होती है। सोयाबीन में protein सबसे ज़्यादा पाया जाता है दालों में। अंडा, मांस, मछली और फल में जो है protein पाया जाता है। शरीर में पाए जाने वाले जो हार्मोन होते हैं, एंजाइम होते हैं, एंड जो है एंटीजन, एंटीबॉडी आदि विशेष प्रकार की protein के ही बने होते हैं। तो जितने भी हमारे शरीर में हार्मोन होते हैं, एंजाइम होते हैं, एंटीजन होते हैं, एंटीबॉडी होते हैं, ये सब जो है protein के ही बने होते हैं। ये भी क्वेश्चन अपने आप पे बना है और पूछा भी गया है, इसको आपको अच्छे से याद रखना है। protein में मुख्य रूप से क्या पाया जाता है, अभी मैंने बताया, तो कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन लगभग 16% पाया जाता है और इसके अलावा फास्फोरस, गंधक, आयोडीन और लौह के कुछ अंश भी protein में पाए जाते हैं।
protein की कमी से होने वाले रोग कौन होते हैं? तो याद रखना क्वाशियोरकोर और जो है मिरामस नामक रोग हो जाता है। किससे? protein की कमी से। protein के काम क्या होते हैं, protein के कार्य क्या होते हैं, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो protein से अगर पूरा वीडियो देख लोगे तो protein से जुड़ा हुआ क्वेश्चन कभी गलत नहीं हो पाएगा। protein के कार्य क्या है? तो protein कोशिकाओं की वृद्धि और मरम्मत करती हैं, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। अनेक protein उपापचयी क्रियाओं में एंजाइम का कार्य करती हैं protein. कुछ protein हार्मोन के संश्लेषण में भाग ले सकती हैं, ठीक है। होमोग्लोबिन, होमोग्लोबिन के रूप में ऑक्सीजन संवाहक का कार्य करती हैं। तो होमोग्लोबिन क्या है? एक protein ही है। एंटीबॉडीज के रूप में शरीर की सुरक्षा भी करती हैं। तो जो protein होता है ये एंटीबॉडीज का भी काम करता है, जिससे हमारे शरीर को प्रोटेक्शन मिलता है। तो यही सब काम किसके हैं? protein के हैं। अब बात करते हैं प्रमुख protein कहाँ कहाँ पाए जाते हैं। तो प्रमुख protein अगर बात करें, एक protein है आपका जो है फाइब्रोइन। फाइब्रोइन protein कहाँ पाया जाता है? तो रेशम के धागा, जो रेशम का धागा होता है उसमें फाइब्रोइन protein पाया जाता है। मकड़ी का जाला में भी का निर्माण होता है किससे? तो याद रखना फाइब्रोइन protein से होता है। ये क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है। दूसरा है आपका कोलेजन protein. कोलेजन protein किससे पाया जाता है? तो तंतुमय संयोजी ऊतक का निर्माण होता है। अस्थियां और जो है कार्टिलेज के आधार पदार्थ का निर्माण किससे होता है? कोलेजन protein से होता है। केराटिन protein से क्या होता है? त्वचा, नाखून, खुर, सींग, बाल आदि का निर्माण में सहायक होता है। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि चाहे त्वचा हो शरीर की, चाहे नाखून हो, खुर हो, सींग हो या फिर बाल हो, इसमें कौन सा protein पाया जाता है? तो केराटिन protein पाया जाता है सब में। ये बहुत महत्वपूर्ण है। इसके अलावा गोसीपिन protein कहाँ पाया जाता है? या कपास जो है protein है जो कीटनाशक के रूप में प्रयुक्त होता है। एक्टिन और मायोसिन protein किसमें पाया जाता है? सभी कंकाल पेशियों में संकुचनशीलता में सहायक होते हैं, ठीक है, तुम्हारी मांसपेशियों में पाया जाता है। इसके अलावा ग्लाइएडिन protein कहाँ पाया जाता है? गेहूं में पाया जाने वाला protein है। मैंने आपको जो आगे क्वेश्चन इसके बारे में बताऊंगा भी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, जीन protein कहाँ पाया जाता है? ये जो है मक्के में पाया जाने वाला protein है। तो मक्के में जो protein पाया जाता है उसको हम क्या कहते हैं? जीन नामक protein कहते हैं। ये भी क्वेश्चन आया हुआ है। इसके अलावा जो याद रखना इलास्टिन protein कहाँ पाया जाता है? लिगामेंट्स और रक्त नालिकाओं का निर्माण करने में सहायक होते हैं। ग्लो जो है ग्लोब्यूलिन protein कहाँ पाया जाता है? अंडे में पाया जाने वाला protein है, अंडा में यही protein पाया जाता है। तो प्रोटीनों के नाम पूछ लेते हैं कि कौन सा protein किसमें पाया जाता है। कैसीन protein दूध में पाया जाने वाला protein है, तो दूध में कौन सा protein पाया जाता है? कैसीन पाया जाता है। इसके अलावा फाइब्रोनोजन और जो है थायमिन protein कहाँ पाया जाता है? रक्त का थक्का बनाने में सहायक होता है। तो रक्त का थक्का बनाने में यही दो प्रोटीनों का योगदान है, इनको आपको अच्छे से याद रखना है। यही सारे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं।
इसके अलावा जो है प्रोलेमिन्स protein किस पाया जाता है? दालों में पाए जाने वाले protein को याद रखना इसी नाम से जानते हैं। ठीक है, अनाज में कौन सा protein पाया जाता है? तो ग्लो जो है ग्लूटामिन्स नामक protein पाया जाता है। ग्लोबिन नामक protein रक्त में पाया जाने वाला protein है या जो हीमोग्लोबिन के रूप में ऑक्सीजन के संवहन में सहायक होता है। ठीक है, कौन सा? Globin protein. इसके अलावा हिस्टोन protein कहाँ पाया जाता है? गुणसूत्रों में पाए जाने वाला protein है या आनुवंशिक लक्षणों के विकास और आनुवंशिक गति का नियंत्रण करता है। ठीक है, ओसिन नामक protein कहाँ पाया जाता है? हड्डियों में पाए जाने वाला protein है। तो हड्डी में जो protein पाया जाता है वो कौन सा है? ओसिन नामक protein है। और इसके अलावा साइटोक्रोम protein कहाँ पाया जाता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया में पाया जाने वाला यह protein है या श्वसन प्रक्रियाओं में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अब पूछा जाएगा कि माइटोकॉन्ड्रिया में कौन सा protein पाया जाता है, तो याद रखना साइटोक्रोम नामक protein पाया जाता है। हड्डी में कौन सा पाया जाता है? यही सारे क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं, जिसको बहुत अच्छे से रिवीजन करिएगा। कहीं कोई डाउट हो तो आप जरूर पूछेगा। ठीक है, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग science के, के हंड्रेड क्वेश्चन जो रिवीजन के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, तो हम हंड्रेड क्वेश्चन का आप लोगों का रिवीजन करा दे रहे हैं। ऐसे क्वेश्चन जब आप देखेंगे तो आपको याद हो जाएंगे और ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। हम लोग शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, फूलों के अध्ययन को कहते हैं एंथ्रोलॉजी कहते हैं। तो ये बहुत ही आसान क्वेश्चन देखने में लगता है, लेकिन जब वहाँ एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो गलत हो जाता है। इसलिए हमें प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है। जो बहुत ईजी क्वेश्चन है उनको भी और जो बहुत ज़्यादा कठिन क्वेश्चन है उनको भी। रेशम कीट पालन को क्या कहते हैं? सेरीकल्चर कहते हैं। मधुमक्खी का उपयोग किया जाता है एपीकल्चर में किया जाता है। तो ये सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और बार-बार आते हैं, इसलिए इनको अच्छे से देखने की जरूरत है। सब्जी के लिए काम आने वाले पौधों के अध्ययन को क्या कहते हैं? ओलेरीकल्चर कहते हैं। और वृद्धावस्था और काल प्रभावन के विषय में जो है ज्ञान प्राप्त करने की जो विधा होती है उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं जेंट्रोलॉजी कहते हैं। तो वृद्धों के जो अध्ययन को क्या कहते हैं? जेंट्रोलॉजी कहा जाता है। ठीक है, उसी तरह से पेडोलॉजी संबंधित किससे होता है? तो मिट्टी के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहते हैं? पेडोलॉजी कहते हैं। यही सारे क्वेश्चन बायो में पूछे जाते हैं। नीलहरित शैवाल, कवक, अमीबा और युगलिना में पृथ्वी पर सबसे पुराना जीव इसमें कौन सा है? तो नीलहरित शैवाल है। तो नीलहरित शैवाल याद रखना हमारी पृथ्वी पर लगभग जो है 20% ऑक्सीजन का उत्पादन करते हैं और सबसे अधिक ऑक्सीजन का उत्पादन करने के साथ साथ सबसे पहले इसी जीव का हमारी पृथ्वी पर निर्माण हुआ था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? नीलहरित शैवाल हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट आपका विकासवाद का सिद्धांत प्रतिपादित किसने किया था? चार्ल्स डार्विन ने किया था। तो ये रिवीजन के लिए इसलिए मैं आपको रिवीजन करा रहा हूँ। जितना आप रिवीजन करेंगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा।
जीव विज्ञान को सर्वप्रथम समझाया था किसने? लेमार्क ने समझाया था, ठीक है। इसके अलावा विकास के उत्परिवर्तन सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो ह्यूगो डी व्रीज ने किया था। ये भी क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आया हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट आपका डॉल्फिन वर्गीकृत किया जाता है किसमें? ये स्तनी वर्ग में आता है। कौन? डॉल्फिन आता है। जुगनू होता है क्या? एक कीट होता है। जुगनू क्या होता है? एक कीट होता है, ठीक है। खटमल जो है मकड़ी घरे, घरेलू मक्खी या मच्छर में वह जो कीट नहीं है, तो मकड़ी जो है कीट नहीं होता है। मकड़ी कीट वर्ग में नहीं आता क्योंकि इसके आठ पैर होते हैं, तो ये कीट वर्ग में नहीं आता है। जबकि खटमल और आपका घरेलू मक्खी और मच्छर ये कीट वर्ग में आते हैं। तो सबसे बड़ा वर्ग अगर किसी का है जीव जंतुओं में तो कीटों का है, ये भी आपको याद रखना है। मकड़ी कीट से भिन्न होती है क्योंकि मकड़ी में पाई जाती है आठ टांगे पाई जाती है, तो मकड़ी में आठ टांगे पाई जाती है, इसलिए वो कीट वर्ग में शामिल नहीं है। ये सारे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं, मैं उसी का आप लोगों का रिवीजन करा रहा हूँ। नेक्स्ट आपका तितली, तिलचट्टा, मच्छर और मकड़ी में जो कौन सा कीट नहीं है, तो मकड़ी कीट नहीं है। अब आपको इससे ये पता चलेगा कि जो है, जो आपका मच्छर है, तिलचट्टा है और तितली है, ये भी कीट वर्ग में ही आता है, तो तितली भी कीट वर्ग में ही आती है, ये भी याद रखना, ये भी क्वेश्चन अपने आप पे इंपॉर्टेंट है और बन जाता है क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट आपका घरेलू मक्खी, खटमल, मच्छर और मकड़ी में जो कीट नहीं है वो आपका मकड़ी है, ठीक है। नेक्स्ट आपका छिपकली, तिलचट्टा, घरेलू खटमल और मच्छर में से वह जीव जिसका सफेद रक्त होता है, तो तिलचट्टे का सफेद रक्त होता है, याद रखना ये बहुत महत्वपूर्ण है, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में कई बार आया हुआ है। जब चींटियां काटती हैं तो वह कौन सा जो है अम्ल उससे निकलता है, तो याद रखना उसे हम फार्मिक अम्ल कहते हैं। तो चींटियों के काटने से फार्मिक अम्ल होता है, शरीर में पहुंचता है, तो इसका जो याद रखना फार्मिक अम्ल बहुत महत्वपूर्ण है चींटियों के काटने से। मकड़ियों द्वारा उत्पादित रेशम क्या कहलाता है? जो मकड़ियाँ होती हैं, जो रेशम उससे निकलता है मकड़ियों के जो है, उससे हम उस रेशम को क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं ग्रास मिर रेशम कहते हैं। इसका जो याद रखना ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। वह ग्रुप जिसके जंतु प्रायः रातिचर होते हैं वो कौन होते हैं? तो मच्छर, चमगादड़ और उल्लू ये रातिचर होते हैं, ये दिन में नहीं बल्कि रात में ज़्यादा एक्टिव होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, निफेथिस खासियाना जिसे हम घटपणी कहते हैं नामक दुर्लभ और जो है आपातीय पौधा पाया जाता है कहाँ पर? ये मेघालय में पाया जाता है। इसकी विशेषता क्या है? याद रखना ये जो, इसे हम कीट भक्षी पौधा भी कहते हैं। ये इस पे अगर कोई भी, इसके पत्ती पर अगर कोई भी जानवर आके कीट या बैठ जाता है तो ये वो अपने पत्ती के घट को बंद कर लेता है, इसे चित्र में आप देख सकते हैं, और उसको खा लेता है। तो इसे हम मांसाहारी पेड़ भी कहते हैं, ये मेघालय में पाया जाता है। ये क्यों खाता है? क्योंकि याद रखना जहाँ ये पाया जाता है वहाँ नाइट्रोजन की कमी होती है, तो जीव जंतुओं को खाने के अलावा जो जीव जंतुओं को पकड़ता है, इसके जो है पकड़ा जाता है इसके द्वारा, उनसे नाइट्रोजन ये लोग प्राप्त करते हैं ये पौधे। तो याद रखना ये घटपर्णी पौधे कहाँ पाए जाते हैं? मेघालय में पाए जाते हैं, क्योंकि उस क्षेत्र में नाइट्रोजन की कमी होती है, तो इसीलिए वो पौधे इन्हीं जीव जंतुओं से नाइट्रोजन ले लेते हैं। तो घटपर्णी पौधे को याद रखना रासायनिक नाम क्या है, ये भी क्वेश्चन दो बार पूछा जा चुका है, इसलिए हमें रासायनिक नाम को भी अच्छे से याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट आपका पौधे का वह भाग जिससे हल्दी प्राप्त होती है वो तना होता है। ये सारे क्वेश्चन आए हुए हैं और बार बार आते हैं, इसलिए इसको हमें बहुत अच्छे से देखने की जरूरत है। जीरा, लौंग, काली मिर्च और हल्दी में वह जो पुष्प कलिका होती है वो कौन होती है? तो लौंग। लौंग क्या होती है? पुष्प कलियां होती हैं। तो याद रखना ये भी क्वेश्चन आया हुआ है। लौंग प्राप्त होता है किससे? तो सूक्ष्म जो है पुष्प कली होती है उसी से हम लौंग को प्राप्त करते हैं। और लौंग सबसे ज्यादा कहाँ उत्पादन होता है? तो केरल में, क्योंकि उसे मसालों का बगीचा कहते हैं। लहसुन की अभी लाक्षणिक गंध का कारण क्या होता है? जो लहसुन होता है उसमें जो गंध आती है वो उसमें कौन सा, उसका कारण क्या होता है? तो उसमें सल्फर यौगिक होता है, इसलिए लहसुन में गंध आती है। तो अगर पूछा जाए लहसुन में कौन सा यौगिक पाया जाता है, तो याद रखना उसमें सल्फर यौगिक पाया जाता है। ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट आपका प्याज के छिलके उतारने पर आंसू आते हैं क्योंकि प्याज निष्कासित करता है क्या है? सल्फेरिक अम्ल निकलता है। तो प्याज में जो जब छिलके निकालते हैं हमारे आंखों से आंसू आते हैं, तो पूछा जा सकता है उसमें उसमें कौन सा जो है अम्ल पाया जाता है, तो उसमें सल्फेनिक अम्ल पाया जाता है और सल्फेनिक अम्ल के कारण ही जो है आंसू आते हैं आंख से जब हम प्याज को काटते हैं या उससे छिलके को उतारते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत महत्वपूर्ण है, मिर्च की तीक्ष्णता का कारण क्या होता है? जो मिर्च बहुत तीखी लगती है उसका कारण क्या होता है? तो उसमें क्या पाया जाता है? कैप्सेसिन की उपस्थिति होती है, इसीलिए मिर्च काफी जो है कड़वी लगती है। नेक्स्ट आपका तुलसी के पौधे का औषधीय महत्व क्या है? याद रखना इसमें फिनॉल और फ्लेवोनाइड की उपस्थिति के कारण ही जो है तुलसी का पौधा क्या होता है, बहुत औषधीय गुण होता है और इससे जो है सर्दी या जो जुकाम जो होता है वो क्या हो जाता है आपका दूर हो जाता है। तो याद रखना इसमें पूछा जा सकता है कि ये पूछा क्वेश्चन गया भी है कि तुलसी में कौन सा औषधीय गुण पाया जाता है, तो इसको आपको अच्छे से याद रखना है। ऐसे ही क्वेश्चन आपसे एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। नेक्स्ट आपका कुनैन जो मलेरिया के लिए एक प्रमुख औषधि है वह प्राप्त होती है किससे? तो जो है आवृत बीजी पादप से मिलती है। कौन? कुनैन। याद रखना ये मलेरिया की दवा है, याद रखना ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। मलेरिया रोग की प्रभावी औषधि कुनैन का जो है निष्कासन कहाँ से किया जाता है? तो सिनकोना की छाल से होता है। और सिनकोना कहाँ पाया जाता है? तो याद रखना ये विषुवत रेखीय वनस्पतियाँ जो होती है, विषुवत रेखीय जो जलवायु होता है वहाँ सिनकोना पाया जाता है, खास करके भारत के पश्चिमी घाट में। तो याद रखना मलेरिया दवा उससे बनाई जाती है और उसका नाम क्या है? कुनैन नाम है, उसी से जो है मलेरिया की दवा बनती है। तो इसका जो याद रखना ये बहुत महत्वपूर्ण है। पौधे का नाम भी याद रखना है, किस कुल का है ये भी याद रखना है। तो यह कुल भी मैंने दे दिया है, आवृत बीजी पादप है ये, ठीक है। तो दो क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया है, इसलिए इसको अच्छे से याद रखना।
अगला क्वेश्चन है आपका, मलेरिया निदान हेतु आर आर टीथर नाम की औषधि प्राप्त होती है किसे? बीजीय पादप से। तो वही बीजीय पादप है, कौन है? सिनकोना है, ये भी याद रखना है। उसे कई नाम है, इसलिए क्वेश्चन कहीं से भी पूछा जा सकता है। समुद्री घास महत्वपूर्ण स्रोत किसका है? आयोडीन का। जो समुद्री घास होती है जिसे हम शैवाल कहते हैं, उसको उससे हमें क्या मिलता है? तो उससे हमें आयोडीन मिलता है, ये याद रखना है। नेक्स्ट आपका, कोरोना रोगियों के उपचार के लिए प्रयुक्त जो है हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन एक कृत्रिम औषधि होती है, ये बात याद रखना। ये कैसी है औषधि है? ये एक कृत्रिम औषधि है, किसके लिए? कोरोना रोगियों के लिए। सहतूत का फल क्या होता है? ये सिरोसिस होता है। तो सहतूत का फल किस वर्ग में आता है? सिरोसिस वर्ग में आता है, ये भी क्वेश्चन आया हुआ है। नेक्स्ट आपका, मरुस्थलीय पौधों की जड़ें लंबी होती हैं क्योंकि, तो याद रखना जो मरुस्थलीय पौधे होते हैं उनकी जड़ें काफ़ी लंबी पाई जाती हैं। क्यों पाई जाती हैं? क्योंकि जड़ें पानी की तलाश में लंबी हो जाती हैं, ये बात याद रखना। तो याद रखना जो मरुस्थलीय पौधे होते हैं उनकी ऊंचाई कम होती है, लेकिन उनकी जड़ें काफ़ी गहराई तक पाई जाती है। क्यों? क्योंकि पानी की तलाश में वो जड़ें लंबी हो जाती हैं। ये क्वेश्चन भी आया हुआ है। पौधे जो नमक युक्त मिट्टी में उगते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? हेलोफाइट कहते हैं। तो जिस मिट्टी में नमक की मात्रा अधिक होती है वहाँ जो पौधे उगते हैं उसे हम हेलोफाइट कहते हैं। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट आपका, जल की अधिकतम मात्रा जिसकी पौधों को आवश्यकता होती है वह उसे अवशोषण करते हैं किससे? जड़ों के बालों से। जो जड़ों में बाल पाए जाते हैं छोटे छोटे, जो उसमें एक रोए की तरह होते हैं जड़ों में, उसी से जो है पौधे क्या करते हैं, पानी को अपने आवश्यकता अनुसार अवशोषित कर लेते हैं। यह आपको याद रखना है। तो और जाइलम के तहत वो ऊपर चढ़ते रहते हैं। तो याद रखना अवशोषण किसके द्वारा होता है? तो जड़ों के बालों द्वारा होता है। हाइड्रोफाइट कहते हैं किसको? एक जलीय पौधे को कहते हैं। तो हाइड्रोफाइट किसे कहा जाता है? जो जलीय पौधे होने होते हैं उन्हीं को हम हाइड्रोफाइट कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सेब के फल में लाली का कारण क्या होता है? जो सेब का फल होता है उसमें लाली क्यों होती है? तो याद रखना उसमें क्या पाया जाता है? एंथ्रोसाइनिन नामक जो है लवक पाया जाता है, इसीलिए जो है सेब का जो है ये सेब होता है वो उसमें लालपन आ जाता है। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, टमाटर में लाल रंग का कारण क्या होता है? तो उसमें लाइकोपीन पाया जाता है। तो टमाटर का लाल रंग क्या होता है? उसमें लाइकोपीन नामक लवक पाया जाता है, इसलिए जो है टमाटर रेड कलर का हो जाता है। पपीते के पीले रंग का कारण क्या होता है? तो उसमें क्या, क्या पाया जाता है? कैरिकोजेंथिन पाया जाता है, इसी कारण जो है जो पपीता होता है वो पीले रंग का होता है। तो सारे लवक को आपको याद रखना पड़ेगा, यहीं से क्वेश्चन एग्जाम में आपसे पूछे जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, हाल ही में हमारे वैज्ञानिकों ने केले के पौधे की एक नई और भिन्न जाति की खोज की जिसकी ऊंचाई लगभग 11 मीटर है।
और उसके फल का गूदा नारंगी का है या भारत जो है किस जो है जिस भाग में खोजी गई है वह कौन सा है? अंडमान निकोबार में इसको खोजा गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कपास का प्रमुख घटक क्या होता है? सेलुलोज होता है। ये क्वेश्चन कम से कम अलग अलग एग्जामों में दस बार से अधिक आ चुका है। तो कपास का प्रमुख घटक क्या होता है? सेलुलोज होता है। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट आपका, लाइकेन जो है मिश्रित जीव है जो बने होते हैं किसके? तो याद रखना कवक और शैवाल को मिला करके हम उसे लाइकेन कहते हैं। याद रखना ये क्या करते हैं? तो याद रखना जो कवक होते हैं ये शैवालों को रहने का स्थान देते हैं, जल देते हैं और जो है क्या कहते हैं खनिज देते हैं। लेकिन जो शैवाल होते हैं ये प्रकाश संश्लेषण करते हैं और प्रकाश संश्लेषण के द्वारा अपना भोजन बना करके कवक को भोजन देते हैं। तो रहने का स्थान कौन दिया? कवक ने दिया। और भोजन किसने दिया? शैवाल ने दिया। तो इस संबंध को सहसंबंध कहते हैं। और इसको याद रखना इन दोनों के मिलन को क्या कहते हैं? लाइकेन कहते हैं। फायदा क्या होता है इसको? आप लाइकेन देख सकते हैं, यहाँ पे आपको दिखाया गया है। तो लाइकेन क्या होते हैं? अगर किसी क्षेत्र में वायु प्रदूषण की मात्रा अधिक हो जाती है तो लाइकेन सूखने लगते हैं। तो इसको हम प्राकृतिक संकेतक मानते हैं लाइकेन को। अगर कहीं वायु प्रदूषण है तो लाइकेन सूख जाएंगे, तो इससे पता चल जाता है कि उस क्षेत्र में वायु प्रदूषण की मात्रा बढ़ गई है। तो लाइकेन किससे मिलकर बने होते हैं? कवक और शैवाल से। इस संबंध को सहसंबंध कहते हैं पर्यावरण की भाषा में, बायो की भाषा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नाभिक के अलावा कोशिका के किस कोशिकांग में डीएनए होता है? माइटोकॉन्ड्रिया में। ध्यान रखना जो नाभिक होता है, नाभिक के अलावा कोशिका के और किस, अगर पूछा जाए किस भाग में डीएनए पाया जाता है, तो माइटोकॉन्ड्रिया में। और माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का पावर हाउस भी कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपका, जीवों में अत्यधिक विविधता का कारण क्या होता है? ध्यान रखना जो जीव होते हैं उनमें अधिक जो अत्यधिक विविधता पाई जाती है, डाइवर्सिटी पाई जाती है, वो उत्परिवर्तन के कारण पाई जाती है। ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। पादप जो है कोशिका जंतु कोशिका से भिन्न क्यों होती है? क्योंकि उसमें कोशिका भित्ति होती है। तो जो जंतु कोशिकाएं होती है उसमें कोशिका भित्ति नहीं होती है, जबकि पादप कोशिकाओं में कोशिका भित्ति होती है। तो याद रखना इसीलिए पादप कोशिकाएं जंतु कोशिकाओं से भिन्न होती हैं। नेक्स्ट आपका, जैव कोशिका का वह भाग कोशिकांग जो कोशिका का पावर हाउस कहलाता है, शक्ति स्रोत कहलाता है, वो कौन है? माइटोकॉन्ड्रिया है। मैंने आपको बताया था इसमें डीएनए पाया जाता है। नेक्स्ट आपका, आनुवंशिकता के जनक के रूप में विख्यात वैज्ञानिक कौन है? तो ग्रेगर मेंडल को कहते हैं आनुवंशिकता के जनक का। तो कौन किसका जनक है? बहुत आसान क्वेश्चन पूछ देते हैं, लेकिन कभी-कभी एग्जाम में गलत हो जाता है, इसलिए हमें इसको लगातार प्रैक्टिस करने की जरूरत है। मेंडल के आनुवंशिकता का सिद्धांत आधारित किस पर है? लैंगिक जनन पर। एक होता है अलैंगिक जनक जनन होता है, एक होता है लैंगिक जनन होता है। इसी में लोग कंफ्यूज हो जाते हैं और क्वेश्चन गलत हो जाता है केवल रिवीजन की वजह से। तो रिवीजन ना होने की वजह से इसलिए इन सारे क्वेश्चन को लगता है तो बहुत आसान है, लेकिन इनको हमेशा याद रखना कि अगर यहाँ से क्वेश्चन आए तो गलत ना होने पाए, क्योंकि आप गलत करोगे, कोई दूसरा स्टूडेंट गलत नहीं करेगा। तो मेंडल के आनुवंशिकता का जो सिद्धांत है वो किस पर है? लैंगिक जनन पर है, इसको याद रखना है। जीवों में आनुवंशिक लक्षण संतान में ले जाते हैं जो है क्रोमोसोम द्वारा। तो पिता से पुत्र में जो आनुवंशिक लक्षण जाते हैं वो किसके द्वारा जाते हैं? तो क्रोमोसोम के द्वारा जाते हैं। तो ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आया हुआ है, ठीक है। डीएनए क्या हो, डीएनए का उसकी बात करें, जीन की बात करें तो जीन क्या होता है? तो डीएनए का एक भाग होता है। डीएनए में मौजूद शर्करा होती है कि क्या होती है? डीऑक्सीराइबोस होती है, ठीक है। इसको डीएनए में जो शर्करा होती है उसका यही नाम है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक वयस्क मानव शरीर में जल प्रतिशत होता है लगभग कितना? तो 60 से 70% मानव शरीर में जल पाया जाता है। और कौन कौन से तत्व हमारे शरीर में पाए जाते हैं, उनका क्या परसेंटेज है, आप जरा इस जो है लिस्ट को देख लीजिएगा। तो ऑक्सीजन लगभग जो है 60 से 70 मतलब पैंसठ परसेंट औसत है। कार्बन जो है अट्ठारह दशमलव जो है पाँच परसेंट है। नाइन पॉइंट फाइव परसेंट हाइड्रोजन पाया जाता है। Nitrogen three point two percent, calcium one point five percent, phosphorus one percent और पोटेशियम जीरो पॉइंट फोर परसेंट। ये हमारे जो है शरीर में कुछ प्रमुख तत्व का परसेंटेज है, इसको भी याद रखना, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है, आगे भी आपसे पूछा जाएगा। नेक्स्ट आपका, मानव शरीर में जिस तत्व का प्रतिशत सबसे अधिक होता है वह क्या होता है? ऑक्सीजन। तो जब जल की मात्रा ज़्यादा होगी तो ऑक्सीजन की मात्रा सबसे ज़्यादा होगी ही। मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है? स्टेपीज होती है, जो हमारे कहाँ पाई जाती है? कान में पाई जाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका जो है अस्थि और दंत, जो दांत होते हैं, दंत निर्माण हेतु आवश्यक क्या होता है? कैल्शियम और फास्फोरस जो है हमारी हड्डियों और दांत के निर्माण के लिए सबसे आवश्यक तत्व होता है। तो याद रखना ये भी बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है। नेक्स्ट आपका जो है कड़वाहट के लिए जो है मानव जीभ का संवेदनशील क्षेत्र कौन होता है? पीछे का जो भाग होता है उससे कड़वाहट का पता चलता है। तो जीभ के अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग जो है जो है स्वाद का पता चलता है, कहीं मीठे का, कहीं जो है कड़वापन का, कहीं तीखे का। तो जो कड़वाहट होती है वो जीभ के पीछे वाले भाग से पता चलता है। मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग संपन्न कहाँ होता है? छोटी आंत में। तो मानव शरीर में पाचन का जो अधिकांश भाग होता है वो छोटी आंत में होता है। ये क्वेश्चन ये भी पूछा गया है कि मानव शरीर में पाचन का प्रारंभ कहाँ से अगर होता है तो मुख से होता है। मुख जो है जब हम दांतों से भोजन को चबाते हैं तो वहीं से जो है भोजन के पचने की जो है शुरुआत हो जाती है। ये भी क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एंजाइम क्या होता है? तो एंजाइम एक जो है क्या है? तो एंजाइम जो है एक बायो उत्प्रेरक होता है, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। एंजाइम मूलतः क्या है? तो एंजाइम एक प्रोटीन होता है, ये भी आपको याद रखना है। एंजाइम लाइपेज का स्रोत क्या होता है? तो अग्नाशय, अग्नाशय से ही जो है क्या निकलता है? जो है एंजाइम निकलता है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आगे है, मानव शरीर में protein का पाचन प्रारंभ होता है कहाँ पर? तो आमाशय में। तो protein का पाचन कहाँ होता है? आमाशय में होता है। ये भी क्वेश्चन बहुत बार आया हुआ है। शरीर में अतिरिक्त ग्लूकोज ग्लाइकोजन में परिवर्तित होकर भंडारित कहाँ होता है? लीवर में, यकृत में। तो शरीर में जो जो अतिरिक्त ग्लूकोज होता है वो ग्लाइकोजन के रूप में हमारे यकृत में, लीवर में वो इकट्ठा होता रहता है। ये भी क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है कई बार, ठीक है। नेक्स्ट आपका यकृत और और मांसपेशियों में ऊर्जा जमा होती है कैसे? ग्लाइकोजन के रूप में। तो जो हमारे यकृत में और मांसपेशियों में ऊर्जा होती है वो ऊर्जा को हम क्या कहते हैं? तो ग्लाइकोजन कहते हैं। यही सारे क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है? यकृत होती है। ये भी याद रखना, लीवर जो है हमारे मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है, ये आपको या, याद रखना है। विटामिन्स क्या होते हैं? ये कार्बनिक यौगिक होते हैं। बहुत सिंपल क्वेश्चन पूछा जाता है कि विटामिन क्या होते हैं, तो ये कार्बनिक यौगिक होते हैं। नेक्स्ट आपका यौगिकों का समूह जिसे जो है सहायक आहार कारक कहा जाता है वो क्या होते हैं? विटामिन। तो विटामिन को सहायक आहार कारक कहते हैं विटामिन को। सेब का हृदय रोगियों के लिए विशेष महत्व है क्योंकि ये बड़े स्रोत होते हैं किसके? पोटेशियम के होते हैं। तो सेब में याद रखना पोटेशियम पाया जाता है और इस पोटेशियम का उपयोग हृदय रोगियों के लिए होता है, इसलिए डॉक्टर हमेशा सेब खाने की सलाह देते हैं। तो सेब में पोटेशियम पाया जाता है जिससे हृदय रोगियों के लिए जो है काफ़ी ये मदद करता है उसको दूर करने में। मानव आहार में पॉलिश किए हुए चावल के उपयोग से हो सकता है क्या? बेरी बेरी रोग होता है। तो जब याद रखना पॉलिश किया हुआ चावल कोई खाता है तो उसे बेरी बेरी रोग होना जो है संभावना ज़्यादा होती है। विटामिन सी का सबसे उत्तम स्रोत क्या होता है? आंवला होता है। ये भी क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट आपका विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो जितने भी विटामिन हैं सबके रासायनिक नाम पूछे जाते हैं, ये भी आपको याद रखना। तो जितने भी विटामिन हैं सबके रासायनिक नाम मैंने यहाँ लिस्ट में दे दिया है, इसको भी आप देख करके याद कर लीजिएगा। यहाँ से भी क्वेश्चन एग्जाम अगर पूछा जाए तो गलत ना होने पाए। और विटामिन से, protein से यहाँ से क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं, इसलिए मेन मेन टॉपिक पहले मैं करा रहा हूँ, आप लगातार रिविजन करते रहिएगा। तो विटामिन सी में क्या पाया जाता है? तो कार्बनिक अम्ल पाया जाता है। इसके अलावा और किस विटामिन में, मतलब कौन कौन सा विटामिन का रासायनिक नाम क्या है, सब लिस्ट दे दिया है, आप इसको देख करके याद कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट आपका विटामिन सी मदद करता है, याद रखना विटामिन सी मदद करता है क्या? लौह के अवशोषण में। जो हमारे शरीर में लोहे की मात्रा जाती है उसका अवशोषण करने में विटामिन सी ही मदद करता है। ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। विटामिन जिसकी कमी से खून का थक्का धीरे बनने की बीमारी जो है बीमारी हो जाती है वो विटामिन के होता है। विटामिन के की कमी से ही हमारे शरीर में खून का थक्का नहीं बन पाता है, ठीक है, और लगातार खून बहता रहता है।
विटामिन डी की अल्पता से रोग कौन होता है? तो रिकेट्स और जो है अस्थियोपोरोसिस नामक रोग हो जाता है। किससे? विटामिन डी की कमी होती है। विटामिन डी में पाया जाता है क्या? कैल्सीफेरॉल पाया जाता है। तो कैल्सीफेरॉल किसका रासायनिक नाम है? विटामिन डी का है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। विटामिन जो सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में त्वचा में बनता है वो विटामिन डी होता है, ये सबको पता होगा, ठीक है। नेक्स्ट आपका कोलेकैल्सीफेरॉल रासायनिक यौगिक का सामान्य नाम क्या है? जिसे हम विटामिन डी थ्री कहते हैं, कोलेकैल्सीफेरॉल को कहते हैं। विटामिन ए प्रोटीन, हार्मोन और एंजाइम में से जिसका निर्माण हमारे शरीर में नहीं होता है विटामिन ए का। तो विटामिन ए का शरीर हमारे शरीर में निर्माण नहीं होता है, जबकि प्रोटीन, हार्मोन और एंजाइम हमारे शरीर में निर्माण होता है, लेकिन विटामिन ए का निर्माण हमारे शरीर में नहीं होता है। नेक्स्ट आपका है, जिस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है वो, वो क्या कौन सा विटामिन है? तो बी ट्वेल्व होता है, उसमें क्या पाया जाता है? कोबाल्ट पाया जाता है। विटामिन बी ट्वेल्व में कौन सी धातु पाई जाती है? कोबाल्ट। तो क्वेश्चन वही है, घुमा दिया गया है, इसीलिए मैंने इसको दिया है। आप इससे ऐसे ही क्वेश्चन से सतर्क रहिएगा। अब यहाँ दिया है कि विटामिन बी जो ट्वेल्व है इसका रासायनिक नाम क्या है? तो इसको कहते हैं साइनोकोबाल्मिन कहते हैं। तो साइनोकोबाल्मिन जो है किसका रासायनिक नाम है? तो विटामिन बी ट्वेल्व का नाम है, ये भी आपको रट लेना है बिल्कुल अच्छे से। थायमिन किसका नाम है? तो विटामिन बी जो है, बी जो है उसको हम थायमिन कहते हैं। और विटामिन बी और सी में से जल में घुलनशील विटामिन कौन होता है? दोनों होते हैं। तो याद रखना बी और सी जल में घुलनशील विटामिन है, बाकी जितने विटामिन है वो वसा में घुलनशील है, ये भी याद रखना है। तो जल में घुलनशील विटामिन केवल दो है, बी और सी है। बाल जिस प्रोटीन का बना होता है उसे हम क्या कहते हैं? केराटिन कहते हैं। और पूरा प्रोटीन मैंने पहले ही आपको बता दिया है। तो प्रोटीन बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है, यहाँ से क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है। तो मैंने पूरे टॉपिक में ये सौ क्वेश्चन के अलावा मैंने शुरू में ही आपको केवल प्रोटीन के बारे में बताया है कि अगर यहाँ से क्वेश्चन आए तो गलत ना होने पाए। मानव के बाल और नख में जो प्रोटीन पाया जाता है उसे हम क्या कहते हैं? केराटिन कहते हैं। तो बाल हो चाहे आपका नाखून हो, इन सब में क्या पाया जाता है? तो याद रखना केराटिन नामक प्रोटीन पाया जाता है। और गेहूं में रोटी बनाने के गुणों को प्रभावित करने वाला पदार्थ क्या होता है? जो है ग्लूटीन। तो ग्लूटीन नामक प्रोटीन कहाँ पाया जाता है? गेहूं में पाया जाता है। ये भी याद रखना, ये भी मैंने आपको बता चुका हूँ, ठीक है। हमारे शरीर में जो है अम्लीयता और क्षारीयता के बीच जो तत्व संतुलन बनाए रखता है वो कौन है? फास्फोरस। तो अम्लता और क्षारता के बीच में जो संतुलन बनाए रखता है वो फास्फोरस बना के रखता है। ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये भी पूछा गया है। बासमती चावल के दाने जो है पकाने पर वो लंबे हो जाते हैं क्योंकि उसमें बहुलता किसकी होती है? एमाइलोज की होती है। एमाइलोज, एमाइलोज के कारण ही जो है चावल के दाने जब पकाए जाते हैं तो काफ़ी लंबे हो जाते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, दूध में मिठास आ जाती है किसके कारण? तो लैक्टोज की उपस्थिति के कारण ही दूध मीठे लगते हैं। दूध में विद्यमान जो है सेकेराइड्स क्या होता है? लैक्टोज होता है। दूध खराब होता है क्यों? तो इसमें लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया के कारण जो है क्या हो जाता है, दूध खराब हो जाता है। अगर बहुत देर तक दूध को नहीं गरमाते हैं तो वो जो है फट जाता है, वो खराब हो जाता है। तो क्यों खराब होने वाला बैक्टीरिया कौन सा है जो खराब कर देता है दूध को, उसका नाम क्या है? लैक्टोबैसिलस नाम है इसका, यही दूध को खराब कर देता है। नेक्स्ट आपका, दूध का दही में परिवर्तन क्या होता है, किसके द्वारा होता है? तो बैक्टीरिया द्वारा। तो बहुत सारे बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जो बीमारी भी फैलाते हैं और बहुत सारे बैक्टीरिया होते हैं जो हमारे उपयोग के लिए हैं। तो जो दही में बैक्टीरिया पाया जाता है वो हमारे शरीर के लिए उपयोगी होता है। गाय के दूध के हल्के पीले रंग का कारण क्या होता है? कैरेट, कैरोटीन की उपस्थिति। तो कैरोटीन की उपस्थिति के कारण ही जो है, जो गाय का दूध होता है वो हल्का क्या होता है? पीला होता है। ठीक है। नेक्स्ट आपका, गाय का दूध पीले सफेद रंग का होता है, जिसका कारण क्या होता है? कैसीन के साथ कैरोटीन की उपस्थिति। तो कैसीन के साथ कैरोटीन पाया जाता है, इसलिए दूध हल्का पीला और हल्का सफेद होता है। दूध का सफेद रंग होता है किसके कारण? कैसीन के कारण होता है। तो याद रखना, पीला रंग किसके कारण होता है? कैरोटीन के कारण होता है, लेकिन सफेद रंग किसके कारण होता है? कैसीन के कारण होता है। आप यहाँ क्वेश्चन दे सकते हैं। क्वेश्चन क्या पूछा गया है? पीला और सफेद रंग किसके कारण होता है? तो पीला किसके कारण होता है? कैरोटीन के कारण। और सफेद किसके कारण होता है? कैसीन के कारण होता है। तो दो, दोनों उपस्थित होगा तो पीला और हल्का सफेद दोनों होता है। इसलिए क्वेश्चन को यहाँ पर मैंने अलग अलग करके देने का प्रयास किया, जिससे समझ में आपको चीजें आ जाएं। दूध, दुग्ध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम कौन होता है? तो जो दुग्ध प्रोटीन होता है उसको पचाने वाला एंजाइम का नाम क्या है? रेनिन नाम है। ये भी क्वेश्चन कम से कम दस बार आ चुका है, याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट आपका, कैसीन दूध होता है जो है प्रोटीन। तो कैसीन दूध क्या है? प्रोटीन होता है। अगर आपसे पूछा जाए दूध में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है, तो कैसीन पाया जाता है। शरीर में ऊतकों, जिसे हम टिश्यू कहते हैं, का निर्माण होता है किसके द्वारा? प्रोटीन के द्वारा। इसलिए डॉक्टर हमेशा जब किसी के शरीर में प्रोटीन की मात्रा कम हो जाती है तो उनसे हमेशा डॉक्टर सलाह देते हैं पनीर खाने को, अंडा खाने को, क्योंकि उसमें जो है बहुत ज़्यादा प्रोटीन उत्पन्न करने की क्षमता होती है। इसलिए याद रखना, तो ऊतक अगर टिश्यू जो है निर्माण करना हो तो उसके लिए क्या करना होता है? प्रोटीन खाने की सलाह दी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, मानव शरीर की धीमी वृद्धि होती है किसके कारण? तो मानव शरीर की धीमी जो वृद्धि होती है वो प्रोटीन की कमी के कारण होती है। अगर प्रोटीन प्रॉपर तरीके से सही समय पे जो है बच्चों को नहीं मिलता है तो इसीलिए उन, उनका शरीर का विकास नहीं हो पाता। इसीलिए मिड डे मील योजना के तहत भोजन सरकार इसीलिए देती है कि बच्चों को, खासकर गरीब बच्चों को, कि प्रोटीन की मात्रा कम ना होने पाए, तो इसे जो है उनके शरीर का धीमा विकास ना हो पाए। और जब शरीर का धीमा विकास होगा तो दिमाग का भी धीमा विकास होगा, तो दिमाग से क्या हो जाएंगे, कमजोर हो जाएंगे। इसलिए प्रोटीन की कमी के कारण जो है शरीर धीमा होता है, ये बात आपको याद रखना। इसलिए सरकार protein को बढ़ाने के लिए महिलाओं के लिए, बच्चों के लिए अलग अलग योजनाएं लाती रहती है। तो ये हंड्रेड क्वेश्चन मैंने अलग से करा दिया है, साथ में protein के बारे में मैंने बता दिया है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, कैसा आपको लगा बताइएगा। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे इस तरह क्लास आपको लगातार मिलती रहे। Okay, thank you.